हेलो दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Realme 7, Realme 8, Realme 9 साथ ही साथ Oppo का A53, A54, A53s, A74 जैसे 5G हैंडसेट मॉडल्स के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ। अगर आपके पास इन सभी हैंडसेट के अलावा अगर Realme का कोई C सीरीज़ का हैंडसेट या Narzo सीरीज़ का हैंडसेट भी है तो इस वीडियो को देख के आप अपने स्मार्टफोन को अनलॉक करना सीख सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इस वीडियो को गौर से देखिएगा। साथ ही साथ यहाँ पे हम आपको सिखाएंगे कि कैसे आप ऑफलाइन तरीके से घर बैठे अपने स्मार्टफोन को आप अनलॉक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है आपको देख लीजिए। सबसे पहले आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को दबा लेना है ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहे। तो चलिए सीखते हैं वो ट्रिक, कौन सा है ये ट्रिक। यहाँ पे आपको क्या करना है, सभी स्मार्टफोन में आपको इमरजेंसी कॉल ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। इस ऑप्शन के ओपन होते ही यहाँ पे आपको स्टार है एट डबल नाइन और हैज ऑप्शन आपको यहाँ पे दबा देना है। ये ऑप्शन आप जैसे दबाएंगे तो आप कहाँ पहुँच जाते हैं, इंजीनियर मोड वाले पेज में। इस पेज पे आपके पहुँचते ही यहाँ पे आपको जो इंजीनियर मोड वाला पेज आपको दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे इसके बाद आपको यहाँ पे अब क्या करना है कि देखिए यहाँ बहुत सारे ऑप्शन आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक टेस्ट है, मैनुअल टेस्ट है, सॉफ्टवेयर वर्जन है। First of all software version की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको फैक्ट्री वर्जन दिखाई दे रहा है। इसी फैक्ट्री वर्जन पे आपको कंटिन्यू इस तरीके से टैप करना है। टैप करते अगर ये लंबी लाइन आपको यहाँ पे दिख जाती है तो समझिए कि ये आपका काम हो गया। एक बार ही टैप कर भी सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। बैक करने के साथ साथ हमें यहाँ पे क्या करना है, मैनुअल टेस्ट वाले ऑप्शन पे चल जाना है। मैनुअल टेस्ट वाले ऑप्शन में जाते ही आपको सबसे लास्ट वाले ऑप्शन में एक बार चेक करना है कि आपका डेटाबेस वर्जन है या फिर मेन बोर्ड वर्जन है, ये आपको चेक कर लेना है। अगर आपका डेटाबेस वर्जन है तो आपको पहले रीडिंग रिसेट पे क्लिक करना होगा। अगर आपका मेन बोर्ड वर्जन है तो इसको क्लिक मत कीजिएगा और पास होने दीजिएगा, ठीक है। मेन बोर्ड वर्जन वालों को इस पर क्लिक नहीं करना है। देन यहाँ पे क्या करेंगे, फर्स्ट वाले ऑप्शन पे चल जाएंगे जो कि था, स्क्रॉल करेंगे, डिवाइस डिबगिंग में आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। बैक करेंगे, बैक करते ही यहाँ पे आपको अब जो है सेंसर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। हमारे फ़ोन में दो सेंसर है तो दोनों सेंसर को स्टार्ट कर देंगे, किसी एक सेंसर की हमें ज़रूरत है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक सेंसर हमें जो नीड थी वो हो चुका है, पास हो चुका है। जायरोस्कोप यहाँ पे अनेबल है और ये पास हो रहा है, बाकी एक फेल हो गया है। बैक करेंगे, बैक में आप जायरोस्कोप क्योंकि हमारा वर्किंग में है तो जायरोस्कोप पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसका सेल्फ टेस्ट करेंगे और देखिए ये यहाँ पे पास हो चुका है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि ये हमारा पास हो चुका है, यानी कि अब आपका फ़ोन जो है हंड्रेड परसेंट अनलॉक हो जाएगा विदाउट Data Loss. साथ ही साथ यहाँ पे क्या करेंगे, रीड राइट पे क्लिक करेंगे, फर्स्ट टाइम में कैंसिल, सेकंड टाइम पे सेम यही मेथड अप्लाई करना है और ओके कर देना है। ओके करते जैसे यहाँ पे रॉन्ग पासवर्ड आपको दिखाई देगा, आपको कुछ नहीं करना है, बस बीच वाले बटन को दबाना है एंड देन आपका ये फ़ोन हंड्रेड परसेंट अनलॉक हो जाएगा विदाउट Data Loss. तो कैसा लगा ये वीडियो आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and bye bye.